Dosto Aaj is video me main आप लोगों को बताऊंगा ईओटी ओवरहेड क्रेन में जो आपका resistance बॉक्स रहता है तो resistance बॉक्स को आपको रिपेयर किस तरह करना है। कभी-कभी दोस्तों क्या होता है, प्राइवेट कंपनी में आपका resistance बॉक्स नहीं रहता है या जब मंगाएगा तो मंगाने में आपका काफ़ी टाइम लग जाता है, उस टाइम आपको resistance बॉक्स को रिपेयर करना पड़ता है। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा resistance बॉक्स आपको रिपेयर किस तरह करना है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, तब आपको पूरा डाउट भी क्लियर हो जाएगा और कभी भी अगर आपको resistance बॉक्स रिपेयर करना पड़े तो आप आराम से कर सकते हैं। दोस्तों resistance बॉक्स आपको रिपेयर जब भी करना पड़े तब भी आपको सबसे पहले एक चीज़ आपको चेक करना है कि हमारा जो ये resistance बॉक्स है तो resistance बॉक्स हमारा कितना स्टेप का है और आप जो रिपेयर कीजिएगा उसमें आपका क्या प्रॉब्लम है। और एक मेन चीज़ है जिसके लिए आप रिपेयर कर रहे हैं, चाहे मेन होस्ट के लिए रिपेयर कर रहे हैं या एलटी के लिए रिपेयर कर रहे हैं, तो उसका क्या होता है दोस्तों, रोटर का वोल्टेज भी देख लीजिएगा और जो आप रिपेयर कर रहे हैं वो resistance बॉक्स का भी वोल्टेज आप देख लीजिएगा। ऐसा नहीं है जो आपका ये जो resistance बॉक्स का वायर या प्लेट लगा हुआ है तो इसमें क्या होता है, 115 वोल्ट भी होता है, 260 वोल्ट भी होता है। तो जब आप वोल्टेज चेक कर लिए कि दोनों resistance बॉक्स का आपका सेम है, तो मैं जब बोलूँगा आप लोगों को कि जब भी आप रिपेयर कीजिए थोड़ा सेम टू सेम कीजिए, इससे क्या होगा आपको रिपेयर करने में काफ़ी आसान रहेगा और कुछ दिक्कत भी नहीं होगा। तो ये देखने के बाद ही आप resistance बॉक्स रिपेयर कीजिए, नहीं तो क्या होगा, चाहे आप मेन होस्ट के साथ एलटी वाला प्लेट जोड़िएगा और एलटी के साथ मेन होस्ट का प्लेट जोड़िएगा, इससे क्या होगा दोस्तों, आप तो रिपेयर कर दीजिएगा ठीक ठाक, लेकिन जब आप कनेक्शन करके चलाइएगा तो आपका क्या होगा, वो अनबैलेंस होगा। अब अनबैलेंस किस तरह होता है मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। दोस्तों जो हमारा resistance बॉक्स है, resistance बॉक्स का पीछे आपका मैं इससे पहले जो वीडियो बनाया था आप लोगों को बताया था कि स्टार बना हुआ रहता है। तो चाहे आप इसको सिटी का resistance बॉक्स मानिए या एलटी या मेन होस्ट या एक्सुलरी होस्ट, किसी का भी आप मान सकते हैं, इसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं है। कोई भी resistance बॉक्स आप रिपेयर कीजिएगा तो सेम टू सेम रहता है। तो सबसे पहले रिपेयर करने से पहले ये जो आपका स्टार पॉइंट है इसको आपको खोल देना है। इसका बिना खोले आपका रिपेयर नहीं होगा। अगर इसके बीचों बीच आपका प्लेट डैमेज है, चाहे ये बीच वाला में प्लेट डैमेज है या आपका वायर कटा हुआ है, तो ये स्टार वाला पॉइंट आप खोल दिए। खोलने के बाद दोस्तों ये जो हमारा पॉइंट है resistance बॉक्स में, ये आपका निकला हुआ रहता है कि कहाँ पे आपका प्लेट, जैसे इसके बाद हमारा दो प्लेट डैमेज है तो आपको दो प्लेट लगाना है। तो आप तो जो प्लेट लगा रहे हैं या वायर लगा रहे हैं वो सेम टू सेम लगा रहे हैं। शुरू में मैं वीडियो में बताया हूँ आपको तो आपको यहाँ से जो ये स्टार का लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट से लेके सबसे पहले जो आपका फर्स्ट प्लेट है, मतलब फर्स्ट पॉइंट आपका निकला हुआ है, यहाँ तक आपको चेक करना है। मल्टीमीटर में चेक करना है कि हमारा कितना ओम्स बता रहा है, तभी आपका कन्फर्म होगा कि हमारा यहाँ पे प्लेट ठीक है या नहीं है। अगर इसको आप बिना चेक करके डायरेक्ट यहाँ से लेके यहाँ तक चेक करते हैं तो आपका तो ओम्स आ जाएगा, 3.0 ओम्स तो आ जाएगा, लेकिन आपका यहाँ पे जब स्टेप कटआउट होगा, मतलब जब पैनल में आपका कनेक्शन होगा, तब क्या होगा, यहाँ पे अगर आपका अनबैलेंस बना रहेगा तो आपको पता नहीं चलेगा। इसीलिए दोस्तों क्या होता है कि सबसे पहले इसको चेक करना पड़ता है कि हमारा बैलेंस ठीक है या नहीं है। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दे दे रहा हूँ, जब आप स्टार पॉइंट खोल दिए तो यहाँ पे एक मल्टीमीटर का लीड लगाए और यहाँ पे एक मल्टीमीटर का लीड लगाए, तो यहाँ पे हमारा 2.0 ओम्स बता रहा है। तो ये हमारा किसका बता रहा है, ये resistance बॉक्स का प्लेट का बता रहा है। अगर यहाँ पे आपका 3.0 या 4 बता रहा है, तब आपको क्या करना है कि या 4 बताए या 5 बताए, तो ये जो दूसरा वाला पार्ट है इसको आपको चेक करना है और तीसरा वाला पार्ट को भी आपको चेक करना है कि हमारा सेम टू सेम है या नहीं है, या ये दोनों के साथ हमारा मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे आपका कुछ ज़्यादा बता रहा है और दूसरा वाला पॉइंट में आपका कम बता रहा है या ज़्यादा बता रहा है, उस टाइम दोस्तों उस टाइप से अगर रिपेयर कीजिएगा तो आपका कभी भी सक्सेस नहीं होगा resistance बॉक्स। आप कितनों भी मेहनत करके बना लीजिए उसको आप चला नहीं पाइएगा। अगर ज़्यादा हाई ओम्स का भी आप बना के लगा देते हैं या बहुत डबल डबल पत्ती दे के भी लगा देते हैं, लेकिन वो resistance बॉक्स आपका टिकेगा नहीं। उसके चलते क्या होगा दोस्तों, रोटर आपका बार बार शॉर्ट हो जाएगा या आपका मोटर जल जाएगा। इस टाइप से दोस्तों रिपेयर बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको एकदम पूरा नीट एंड क्लीन रिपेयर करना है कि जो भी हम resistance बॉक्स बनाएंगे सही से बनाएंगे, नहीं तो नहीं बनाएंगे। एक्यूरेट बनाइएगा तो काम करने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये जो हमारा 2.0 बता रहा है, तो हम जो इससे पहले वीडियो बनाए थे वो आप लोगों को बताए थे कि ज़्यादा resistance होगा, इसका मतलब है कि मोटर आपका स्लो चलेगा। तो ये जो 2.0 पॉइंट है तो इसको हम लोग कौन सा पॉइंट बोलेंगे, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि आप किसके साथ चेक कर रहे हैं। तो आपका यहाँ से लेके यहाँ तक इसको resistance मिल रहा है या यहाँ तक आप मान लीजिएगा मिल रहा है, तो ये हमारा पूरा resistance है। तो इसको हम लोग नाम क्या देंगे, ये हमारा हो जाएगा ई वन, तो ये हो जाएगा हमारा ई टू, ये हो जाएगा हमारा डी वन और ये हो जाएगा हमारा ई वन और ये हो जाएगा हमारा एफ वन। तो इस तरह दोस्तों टैग भी आप लगा सकते हैं, उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो जब आप डी वन को चेक कर रहे हैं, डी वन को चेक कर रहे हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक आप चेक कर रहे हैं, मल्टीमीटर के एक लीड यहाँ पे लगा है, एक लीड यहाँ पे लगा है, तब आपको देखना है कि 2.0 ohms आपका आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर यहाँ पे 2.0 के जगह आपका 3.0 आ रहा है या 1.5 आ रहा है, तब ये जो डी वन को आप चेक कर लिए हैं, इसके बाद आपको ई वन को चेक करना है कि हमारा कितना बता रहा है, उसके बाद आपका एफ वन को चेक करना है, तभी आपका ये स्टेप सक्सेस होगा। किस टाइप सक्सेस होगा, डी वन, एफ वन और ई वन, ये जो आपका तीनों पॉइंट है, ये तो आपका जो ईओटी ओवरहेड क्रेन में पैनल रहता है, चाहे main hoist, L T, C T किसी का भी हो, तो उसमें जो एक नंबर resistance, यहाँ पे आपका resistance वन कॉन्ट्रैक्टर का कनेक्शन होता है। तो resistance वन में जब आपका कनेक्शन होगा तो एक्यूरेट तो आपको काम भी करना चाहिए ना। अगर आपका अनबैलेंस काम कर रहा है उस टाइम क्या होगा, resistance बॉक्स बहुत गर्म हो जाएगा और इसका जो पत्ती है वो आपको टिकेगा नहीं। अगर आपका तीनों में D one, E one, F one में आपका two point zero, two point zero, two point zero है, तब कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से लगा सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। अगर अनबैलेंस है तब मैं बोलूँगा आप इसको मत लगाइए, बैलेंस बनाइए उसके बाद लगाइए। इसी तरह दोस्तों आपको रिपेयर करना पड़ता है। तो ये हो गया हमारा resistance वन का रिपेयर। अभी resistance टू, तो resistance टू पे हम लोगों को क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा डी टू, यहाँ हो जाएगा ई टू और ये हो जाएगा हमारा एफ टू। तो ये हो गया हमारा, फिर टैग लग गया D two, E two, F two. अभी इसको आपको चेक करना है। आप तो पहले D one, E one, F one वाला चेक कर लिया और आपको इसको ठीक भी कर दिया और रिपेयर भी हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अभी D two, E two, F two का आपको ठीक करना है। फिर आपको यहाँ से लेके यहाँ तक मल्टीमीटर दे के चेक करना है कि हमारा कितना ohms बता रहा है। इसमें आपका 2.50 ohms बता रहा है, तो आपको ई टू एफ टू पे भी 2.50 ohms बताना चाहिए। थोड़ा सा क्या होता है दोस्तों, एक दो पॉइंट अगर अनबैलेंस रहेगा तो उसके लिए आपका कुछ भी दिक्कत नहीं होता है, लेकिन कुछ ज़्यादा ही अगर डिफरेंस रहेगा तब आपका बहुत कुछ प्रॉब्लम है। अगर यहाँ 2.50 के जगह अगर आपका 5 बता रहा है या 4 बता रहा है तब दिक्कत है। अगर 2.50, 2.50 और 2.50 D two, E two, F two में बता रहा है तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ पर टैग लगा के आराम से रिपेयर कर सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया हमारा 2.50 वाला एगो D one E one F one और दूसरा वाला हो गया D two E two F two two point five zero में। अभी जो हमारा तीन नंबर स्टेप है, मतलब यहाँ पे हमारा जो आपका resistance कॉन्टेक्टर है ये तीन नंबर resistance कॉन्टेक्टर ऑन होगा और डी टू में हमारा resistance नंबर दो ऑन हो गया। यहाँ पे हम टैग लगाएंगे सबसे पहले, ये जो हमारा डी थ्री है, ये ई थ्री है और ये हमारा एफ थ्री है। तो ये हमारा क्या है, ये resistance नंबर तीन, मतलब ये तीन नंबर resistance में काम करेगा। तो दोस्तों ये किस तरह काम करता है, पहले तो आप resistance वन का कॉन्टेक्टर आपका ऑन हुआ, जब आपका resistance वन का कॉन्टेक्टर ऑन होगा तब आपका ये जो डी हमारा पॉइंट है यहाँ से लेके आपका यहाँ तक resistance आपका काम कर रहा है और ई पे भी आपका सेम काम कर रहा है, एफ पे भी आपका सेम काम कर रहा है। और जब हमारा फर्स्ट टाइम मोटर स्टार्ट होता है उस टाइम आपका resistance वन, resistance टू या resistance थ्री कोई भी कॉन्टेक्टर आपका ऑन नहीं रहता है। उस टाइम आपका डी ई एफ, मतलब जब आपका मोटर शुरू में हल्का स्लो स्पीड में चालू होता है तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसको resistance मिल जाता है, मतलब पूरा फुल resistance में चालू होता है मोटर। उसके बाद आपका resistance वन ऑन होता है, उसके बाद आपका resistance टू ऑन होता है, उसके बाद आपका resistance थ्री ऑन होता है। जब आपका resistance थ्री का कॉन्टेक्टर ऑन होता है तब आपको यहाँ से लेके यहाँ तक resistance रहता है। मतलब ये जो एक नंबर और दो नंबर है ये तो पहले से ही आपका ऑन है। तीन नंबर जब आपका कॉन्टेक्टर में जाकर शॉर्ट होता है resistance, तब आपका मोटर का स्पीड पूरा फुल बढ़ जाता है। और इसी तरह दोस्तों कनेक्शन करना भी पड़ता है। मैं इससे पहले भी resistance बॉक्स का वीडियो बनाया हूँ और आप लोगों को समझाया हूँ। तो तीन नंबर पे भी दोस्तों जो आप चेकिंग कीजिएगा जब मल्टीमीटर से, तब आपको ohms में चेक करके देखना है कि आपका कितना ohms आ रहा है। एक चेकिंग होता है आपका यहाँ से लेके यहाँ का चेक, और दूसरा चेकिंग आपका यहाँ से है, और तीसरा चेकिंग आपका यहाँ तक है। तो जब यहाँ तक आप देख रहे हैं तब आपको देखना है कि हमारा कितना ohms बता रहा है। 3.0 अगर बता रहा है तो आपको तीनों में 3.0 बताना चाहिए, तब आपका resistance बॉक्स रिपेयर हो जाएगा और कुछ दिक्कत भी नहीं होगा। आराम से आप मोटर में कनेक्शन कीजिएगा तो इस resistance बॉक्स में आपका कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर जिस तरह मैं बताया हूँ इस तरह अगर आप रिपेयर नहीं करते हैं, उल्टा पुल्टा करते हैं, तो resistance बॉक्स आपका बहुत गर्म होगा और उसके चलते क्या होगा, कभी कभी क्या होता है कि रोटर आपका फूल जाता है, फूल जाता है मतलब जो बाइंडिंग है, बाइंडिंग क्या होता है कि फूल के रगड़ा जाता है। किसके साथ रगड़ाता है? स्टार्टर के साथ। जब देखिएगा जब आपका मेन हॉस्ट में मोटर चालू रहता है तो क्या होता है, हाविस साइड में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है। जब आपका ब्रेक काम नहीं करता है तो आपका आरिया होने लगता है। उस टाइम क्या होगा, आपका resistance बॉक्स तो एक नंबर आपका ठीक नहीं है, ऊपर से आपका मोटर आरिया हो रहा है, मतलब मोटर आपका जो फॉरवर्ड साइड घूम रहा है वो आपके स्पीड में आ रहा है, तो थोड़ा सा भी अगर अनबैलेंस होगा तो मोटर का बाइंडिंग क्या होगा, पूरा रगड़ा जाएगा। किसके चलते रगड़ाएगा? ये resistance बॉक्स के चलते रगड़ाएगा। और दोस्तों ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो आप रिपेयर करके resistance बॉक्स लगाइएगा उसी में होगा। कभी-कभी आपका resistance बॉक्स नया रहता है, नया पे भी अगर आप बिना चेक करके लगाते हैं तो सेम टू सेम प्रॉब्लम होता है। इसलिए जब भी आप resistance बॉक्स लगाइए पहले आप मल्टीमीटर में चेक कीजिए कौन सा पॉइंट में आपका कितना ohms है। अगर ohms आपका बैलेंस में है तो आप, मैं बोलूँगा आप लगाइए, अगर अनबैलेंस है तो मैं बोलूँगा मत लगाइए, क्योंकि जब भी लगाइएगा उसमें परेशानी आपका कंटिन्यू बना रहेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।